अब टोटनेट इसके पिखले पिस्वार में आपने देखा होंगा इंसेट की करें की बारे में तो इसे वरण हम एक हम बनाएंगे डिलेट के लिए यहां से राइट क्लिक करके एदने वाइट हम रेफों उसका नाव दखेंगे हम डिलेट फों डेटा और उसका हम एड़ करेंगे यहां से यहां से हम रेफोर फिंगे यहां से हम एक पेज एल्ट कराएंगे यहां से हम डिलेट और टेबल लएंगे 59 से लिएबल लेंगे टेबल टू रवा एंटू कॉलम्स ओके यहां से हम एक लेबल लेंगे और एक टेक्स बॉक्स लेंगे ओके यहां बटन डिलेट क्वेरी अब लेबल का नाम अभी यहां दे हम चैंज करेंगे पर एक अवे इडियुक्र क्यूल होगी ऑन डिलेट करेंगे बटन की कुक्वेरी पर हम सिप्रोपर्टि घैंगे राथ क्लिक करके और बटन का नाम गाए हमेंगे डिलेट की टेक्वेरी थे हम प्रकार डिलेट के कहते हम फट्रेकि क्नेगे यहां पे हम SQL उपर्ट कराएंगे system.data using system.data.sql client save it और हम यहां से insert की query के अंदर जो code लिखा है उसे हम copy करेंगे यहां से copy यहां से स्टेल लेगे यहां से हम टेस्ट करेंगे इसको control test save हो चुका है यहां save करेंगे हैं यहां से हम अनदर स्टीन करेंगे स्ट्याश डिलेट यहां से हम डिलेट करेंगे डिलेट फ्रॉम हमारा टेबल का नाम है जो भी टेबल का नाम है यहां से हम देखेंगे हम अंदर कितने डिटा है नहलेगे यहां पर हमें अभी लिटेंदर योल्हां से हम इसको डिलप करेंगे इसे लिए हम ждete में इस बिशिटियां वेर्ध reagies अधर प्रीसेदीशन त मिए रुट करेंगे निए विज्ए करेंगे के चहांलों चैनल1 पेटेक्संट वन सब्लों सब्सना यह जो सब्सनाइब करेंगे यहां से हम sqlq function से str delete पूट कराएंगे और इसको सायू करेंगे अभी आप देख सकते हैं text box यहां की text box 1 की जो भी value होगी वह हम delete button से delete कराएंगे तो अभी हम यहां से करना चाहता हूँ तो यह हम id column से हम delete करेंगे यहां पर id हमने column के नाम दिया हूँ वेर id देख सकते हैं यहां पर नौ नंबर की वेलु डिलीट करूंगा फिर से इस को रण करूंगा यहां पर डालूंगा चार इंटर डिलीट यहां से फिर से देख सकते हैं तो यह पूरा पूर आपको मेरी ब्लोग स्पोट के मिल जाएगा मेरी ब्लोग स्पोट का नाम है यहां से आपको पूरा सोर्सकोर मिल जाएगा इंसर्ट अपडेट और डिलीट के बार में तो थाइंक यू फॉर वाचिंग इस वीडियो के वाचिंग इट